Next question. Question says, uh, consider the situation shown in, uh, in the figure. All the surfaces are frictionless and, uh, string and the pulley are light. हमें बताना है find magnitude of the acceleration of the blocks. Now simple सवाल है। सो सिनेरियो ये है कि आपका ऐसे करके इंक्लाइन प्लेन बना हुआ है और ये साइड आपकी है तीन, ये चार और ये पाँच। नाउ ये आपका पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, इसका मतलब हो गया कि ये वाला एंगल आपका 90 डिग्री होएगा और ये एंगल आपका 53 डिग्री और ये वाला एंगल आपका 37 डिग्री होएगा। So this is how it will be. Now यहाँ पे हमने क्या किया है, एक ब्लॉक यहाँ रखा है और ये ब्लॉक दूसरा यहाँ पे रखा है और हमें बताना है एक्सेलरेशन कितना होएगा। नाउ इन ब्लॉक्स की अगर हम बात करें, नाउ दोनों ही मासेज जो अपने को दिए हुए हैं वो दोनों ही वन के जी के हैं। ऑलराइट, नाउ इसकी इक्वेशन लिख सकते हैं एफ बी डी बना के, वो ऑलरेडी हम, अ, थ्योरी में उसको कवर कर चुके हैं। इसके लिए मैंने आपको सिखाया हुआ है फाइनमैन प्रिंसिपल है, जहाँ पे हम ये कहते हैं हर बार इक्वेशन लिखने से बच जाओगे, टाइम बचेगा, रैंक आ जाएगी, ठीक है। सो आप इसको, अ, डायरेक्ट ऐसे, अ, खोल सकते हैं। फाइनमैन प्रिंसिपल बहुत पावरफुल प्रिंसिपल है, ठीक है। रिचर्ड फाइनमैन ने दिया है, बहुत पावरफुल प्रिंसिपल है। सो अगर हम इसकी बात करें तो जो आपका टोटल एक्सेलरेशन वो होएगा वो आएगा आपका total F net divided by, या जो भी आपका ड्राइविंग फोर्स है divided by total mass, alright. So अगर हम देखेंगे इसका ड्राइविंग फोर्स जो है, आ, इसको अभी के लिए हम एम वन कह रहे थे, इसको हम एम टू कह रहे थे, तो इसका जो आएगा ये होएगा एम वन, ये एंगल थीटा वन कह लेते हैं, इसको थीटा टू कह लेते हैं, M one sine theta one minus M two sine theta two divided by M one plus M two G, ये आपका फोर्स हो जाएगा। और यहाँ पे आपको बस एम वन एम टू और sine theta one sine theta two की वैल्यू लिखनी है, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा, राइट। सो एक्सेलरेशन हो गया, एम वन जो है वो आपका one multiplied by sine theta one, इसको थीटा वन का है तो साइन, uh, uh, फिफ्टी थ्री आपका हो जाएगा four by five minus one multiplied by sine theta two, ये हो जाएगा आपका three by five divided by M one plus M two, यानी कि वन प्लस वन, राइट। सो आपकी वैल्यू आ गई four by five, uh, minus three by five, यानी कि आपका one by five, uh, multiplied by two, तो ये आ गया आपका वन बाय टेन, अच्छा यहाँ जी भी आएगा, सो जी बाय टेन, जी की वैल्यू अगर हम टेन ले रहे हैं, so this will be equal to one metre per second square, that will be our final answer.